हरदोई में ब्रेड बनाने वाली फैक्ट्री में लगी भीषण आग। ब्रेड फैक्ट्री का बड़ा हिस्सा जलकर हुआ खाक। उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में आज एक ब्रेड फैक्ट्री में अचानक आग लग गई। आग इतनी तेज थी कि कुछ ही देर में फैक्ट्री के आगे का हिस्सा ऊंची लपटों के साथ जलने लगा। फैक्ट्री के अंदर श्रमिक काम कर रहे थे। जैसे ही उन्हें आग लगने की जानकारी हुई, गनीमत यह रही कि समय रहते फैक्ट्री के अंदर काम करने वाले लोग बाहर आ गए और कुछ लोग अंदर ही फंस गए। आग लगने की जानकारी पाकर मौके पर पहुंची दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। दमकल विभाग के लोगों ने आग लगने के कारणों के विषय में जांच शुरू कर दी है। हरदोई के शहर कोतवाली इलाके के अंतर्गत नगेटा रोड इंडस्ट्रियल एरिया में अलका बेड फैक्ट्री में आज अचानक आग लग गई। आग इतनी तेजी से भड़की कि कुछ ही देर में ऊंची ऊंची लपटें उठने लगीं और आग ने फैक्ट्री के बाहरी हिस्से को पूरी तरीके से अपनी चपेट में ले लिया। आग लगने के दौरान फैक्ट्री के अंदर महिला और पुरुष श्रमिक काम कर रहे थे। जैसे ही उन लोगों को बाहरी हिस्से में आग लगने की जानकारी हुई, सभी जान बचाकर भाग निकले और कुछ लोग अंदर ही फंस गए। आग लगने की जानकारी पाकर दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची और उन्होंने काफी देर तक प्रयास करने के बाद में आग पर काबू पा लिया। आगे के हिस्से में आग पूरी तरीके से डीजल इंजन और लकड़ी के सामान में लगी हुई थी और वह तेजी से भड़क गई, जिसकी वजह से आग अचानक फैल गई। दमकल विभाग के लोगों ने आग लगने के कारणों की जांच शुरू कर दी है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से आग लगी हुई है और लोग तमाशबीन बनकर उसे देख रहे हैं। घटना की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची दमकल की टीम ने काफी मशक्कत करने के बाद में आग पर काबू पाया है। आप जरा तस्वीरों में देखिए कि जो छत के ऊपर से धुआं निकल रहा है और आग जल रही है, यह तेल का टैंक बताया जा रहा है जिसमें डीजल भरा हुआ है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में लोग वहां पर पहुंचकर आग लगने की तस्वीरों को यानी दृश्य को देख रहे हैं, लेकिन यह काफी खतरनाक है। वहां पर काम करने वाली एक महिला ने पूरे मामले पर जानकारी देते हुए बताया कि आग अचानक लगी और उसके बाद में कुछ लोग अंदर ही फंस गए और बाकी लोग बाहर निकल आए। आग देखते ही देखते विकराल हो चली थी और अंदर रखा सब कुछ जलने लगा था। बताते चलें कि यह ब्रेड फैक्ट्री है जहां पर ब्रेड बनाने का काम होता है। इतनी बड़ी फैक्ट्री में कहीं ना कहीं लापरवाही तो हुई है जिसके कारण आग लगी है। वैसे अग्निशमन अधिकारी का कहना है कि आग को बुझा लिया गया है और साथ ही उनका यह भी कहना है कि यह फायर डिपार्टमेंट के मानकों को पूरा नहीं करते हैं। लापरवाही के चलते आग लगी है। जिला प्रशासन को चाहिए कि हरदोई में अलग अलग स्थानों पर कई बड़ी फैक्ट्रियां संचालित हैं, जहां पर बहुत सारे मजदूर काम करते हैं। वहां पर इन मानकों को देखें जिससे बड़ी दुर्घटना को रोका जा सके। आप भी सुनिए क्या कहना है उसके अंदर काम करने वाली महिला का और क्या कहना है अग्निशमन अधिकारी का, सुनिए।
आए थे इसमें अचानक में आग लग गई बत्ती से आग लग गई।
अच्छा, क्या काहे की फैक्ट्री है?
ये ब्रेड फैक्ट्री है इनका।
तो लग लगभग कितने लोग फंसे हैं अंदर?
अंदर चालीस लोग तक भी थे अंदाजन में अंदाजे से बता रहे हैं।
कैसे लग गई आग?
ये बत्ती से लग गई पता नहीं कैसे लग गई है ये नहीं पता है। हम लोग अंदर बना रहे थे माल।
क्या बनता है इसके अंदर?
ब्रेड बनती है पाव बनते हैं बंद बनते हैं।
क्या नाम है आपका?
आराम चहेती।
सर, कैसे सूचना मिली थी, कहाँ आग लगी हुई है और क्या किया जा रहा है?
हम लोगों को कंट्रोल फायर कंट्रोल रूम में सूचना मिली कि ये महेंद्र प्लाजा के सामने अलका फैक्ट्री है, उसमें आग लगी हुई है। तो हम लोग तुरंत आए और देखा कि दो चार आदमी फंसे हुए थे, उनको नहीं बाहर निकाला और बाहर निकाल कर आग बुझाना शुरू किया। तो आग को कंट्रोल कर लिया है पूरी तरीके से, थोड़ा बहुत सुलग रही है, उसको भी बुझाया जा रहा है।
क्या पूरी तरीके से अंदर देख लिया गया कि अभी कितने लोग फंसे हुए हैं और क्या स्थिति है?
नहीं, अब अंदर कोई नहीं है, सब बाहर निकल गए हैं, फंसा कोई नहीं है। बाकी नुकसान देखा जाएगा, अभी बुझने के बाद नुकसान देखा जाए क्या इनका नुकसान हुआ, कहाँ कहाँ जला हुआ है, क्या आग लगी।
किस चीज़ से आग लगी थी, कैसे?
अभी ये जानकारी नहीं हो पाई है, अभी पता नहीं किया गया, अभी आग बुझाई जा रही है।
क्या नाम है आपका?
सुल्तान अहमद।